देश की सबसे पॉपुलर पैकेश वाटर बॉटल को बेचने वाली कमपनी बिचने जा रही है कमपनी के मालिक रमेज चौहान ने एक इंटर्वीर के दौरान इस बात की क chill की है की अब वो अपनी कमपनी को बेचने जा रहा है बिसलिरी को खरीदने के लिए Reliance, Nestle और Tata Consumer Products Limited मनलब TCPL जैसे कंपनी आगे आई हैं 6,000 से लेकर 7,000 करोड में रमेश चोहान अपनी कंपनी कंपनी को बेचने वाले हैं रिपोर्ट्स की माने तो बिसलिरी की कमान टाटा के पास पहुच सकती है हाला कि इस बारे में फिलाल कोई Official Confirmation नहीं है लेकिन रमेश चोहान ने Economics Times के साथ अपने इंटर्वियू में जिस तरह से टाटा के वर्क कल्चर को और उनके बिजनस को लेकर उनके आदरसों की तारीफ की थी उसे यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि टाटा के पास देश की सबसे बड़ी सील Package Water Bottle Company बिसलरी पहुच जाएगी टाटा कंजूमर जो पहले से ही Package Mineral Water बेशती थी आखिर क्यों बिसलरी को खरीदना चाहती है टाटा पहले से ही पानी के कारोबार में था लेकिन वो 7000 करोर रुपे खर्च करके बिसलरी ब्रैंट को खरीदना चाहती है टाटा के पास पहले से ही हिमालियन, टाटा कॉपर प्लस, टाटा ग्लूको प्लस जैसे प्रोड़क्स हैं लेकिन इसके बावजूद भी वो बिसलरी को अक्वायर करना चाहते हैं दरसल बिसलरी जो है वो वाटर बिसनस में लीडिंग कमपनी है अगर टाटा बिसलरी को खरीदने में सक्सेस्फुल हो जाते हैं तो पैकेज वाटर बिसनस में ये और भी ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे और इनकी कमपनी नमबर वन कमपनी बन जाएगी बिसलरी की वेबसाइट पर मवजूद जो इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से पैकेज वाटर बाटल का जो मार्केट है वो 20,000 करूर रुपे का है जिसमें से 60% हिस्सेदारी अनौर्गनाइज है और इसमें से बिसलरी की हिस्सेदारी 32% की है ऐसे में अगर टाटा ने इस कमपनी को कायर कर लिये तो टाटा का वर्चस और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा टाटा के पास फिलाल जो वाटर प्रोड़क्ट्स है वो प्रीमियम सेगमेंट्स के लिए हैं चाहे वो हिमालियन हो या फिर टाटा कॉपर लेकिन अगर बिसलरी टाटा की हो जाती है तो कमपनी आम लोगों के बीच भी पहुँच जाएगी पानी मतलब बिसलरी जैसी जो भावना है वो टाटा को फायदा मिलेगा बिसलरी के acquisition के बाद Tata का जो water profile है और भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगा Tata के पास जो भी water brand है वो premium brand है Tata के हिमालियन water की कीमत 50 से 70 रुपे तक की है और वहीं जो gluco plus है जो सिर्फ 200 ml की आती है वो सिर्फ 10 रुपे में provide करती है ऐसे में अगर बिसलरी Tata की हो जाती है तो Tata आम लोगों तक आसानी से पहुच सकेगी तो इसकी वएसे package water bottle के business में खुद को और भी ज़्यादा मजबूत कर लेगी बिसलरी की website पर मवजूद जो information है उसके हिसाब से मैं आपको बता देना चाहता हूँ की बिसलरी के पास लगबग 4500 से अधिक distributors मौझूद है और 5000 से ज़्यादा distribution ट्रक्स है जिसकी वएसे इस साल मतलब की financial year 2023 में company को 220 करूर का profit करने की उमीद है और company का जो turnover है वह लगबग 2500 करूर रुपे तक पहुचाने के expectation है टाटा अगर बिसलरी को खरीद लेती है तो भारत में package water bottle की जो बिजनेस है उस पर टाटा का ही राज होगा market research and advertising tax i research की report के मताबिक financial year 2021 में भारत में जो package water bottle था उसका बिजनेस 243 करूर डॉलर था यानि की करीब करीब 19,315 करूर रुपे का था जिससे की यह पता चलता है कि आज के समय में लोग अपनी health और water hygiene को लेकर सजग हो रहा है माना जा रहा है कि यह जो business है इसमें हर साल लगभग 13.25% की compound annual growth rate से बढ़ती जा रही है ऐसे में Tata के पास बहुत ही अच्छा मौका है देश और विदेश में दोनों जगा में अपने water business को बढ़ाने के लिए बिसलरी के पास 122 से अधिक operational plant है mineral water के साथ साथ बिसलरी international premium brand भी बेशती है अगर यह deal हो जाती है तो Tata package water bottle के business में entry level mid segment और premium category में सामिल हो जायाएगा equity research firm नुवावा इंस्टिट्लन equities ने अपनी report किन में कहा है कि अगर यह deal हो जाती है तो अगले financial year में Tata consumer products की जो revenue है उसमें profit 18% तक बढ़ सकता है revenue के साथ साथ बिसलरी के आने से company का जो portfolio हो और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगा और इसके साथ साथ बाजार में इनकी पकड और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगी गौर करने वाली बात यहा है कि बिसलरी के मालिक रमेश चोहान 82 साल के उनका स्वास ठीक नहीं है और अपने successor के अभाव में वे अपनी company को 6000 से लेकर 7000 करोड के बीच में वो बेचने के planning कर रहे है तो अगर आप टाटा के बारे में और भी ज्यादा जानना चाते तो आप बगल वाली वीडियो ज़रूर देखें तो थैंक यू अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप आमरे चैनल पर नए है तो इस चैनल को पीजिए सू थाइक्यू धन्यवाद है वा गुड़ डे